नई नई रेसिपीज़ आसानी से सीखने के लिए MERI THALI channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार चटपटे momos विथ अमेजिंग chutney. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें पूरी बनानी है, तो इसके लिए मैंने लिया है दो बाउल मैदा। इसे हम छान लेंगे। इसमें हमें डालना है नमक स्वाद अनुसार, मोइन के लिए ऑयल, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें आटा गूंद लेना है, तो लगभग मैंने आधा ग्लास पानी ही यूज़ किया है दो बाउल में। तो बहुत ही मसल के हमें आटा गूंदना है। हम सॉफ्ट डो बना लेंगे। इसे हम तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसे 30 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। अब हम बना लेंगे अंदर की फिलिंग। तो इसके लिए मैंने ले लिया है लहसुन, अदरक, मिर्च, ऑनियन और कैबेज, और मैंने लिया है शिमला मिर्च। सबको बारीक चॉप कर लिया है। अब मैंने लिया है एक कढ़ाई, इसमें हम डालेंगे ऑयल, थोड़ा सा डालेंगे जीरा, और अब हम डाल देंगे इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च की पेस्ट। इसे हमें लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए भून लेना है अच्छे से। अब हम डाल देंगे ऑनियन। इसे हमें लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए भून लेना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए, ये ऑनियन जो है ट्रांसपेरेंट हो जाए, तब तक हमें इसे भूनना है। इसे हमें चलाते रहना है। ये अच्छे से कुक हो गई है। अगर आपको ऑयल कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं बीच में। करीब पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च और कैबेज। इसे भी हमें फिर से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करना है। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, और मैंने जीरा और जो ब्लैक पेपर होता है उसका भी मैंने एक पाउडर बना लिया था, तो वो मैंने एक चम्मच डाला है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच विनेगर। विनेगर नहीं है तो आप लेमन जूस भी डाल सकते हैं। और मैंने डाला है एक चम्मच सोया सॉस। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
गैस की आंच हमें धीमी ही रखनी है। अब हम इसमें डाल देंगे बॉइल्ड पोटैटो जो मैंने बॉईल करके रखे थे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी बहुत ही बढ़िया वाली टेस्टी वाली फीलिंग रेडी है। इसे गार्निश कर लेंगे हम कोरिएंडर लीव से और इसे साइड में रख देंगे। अब हमें बहुत ही ज़्यादा पतली पूरी बेलनी है। मोमोज़ में पतली पूरी का ही टेस्ट अच्छा लगता है, तो ये ध्यान में रखिएगा। इसके बीच में हम फिलिंग रख देंगे और मोमोज़ बना लेंगे। मोमोज़ बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, आप अपनी पसंद से कोई भी शेप इसे दे सकते हैं। मैं यहाँ पे तीन से चार शेप आपको बता रही हूँ। ये देखिए, ऐसे फोल्ड करके भी आप बना सकते हैं। अब हम दूसरी तरह से बनाएंगे momos. मैंने दूसरी पतली पूरी बेल ली है। अब हम घुघरा जो बनाते हैं वैसा वाला शेप दे देंगे। ये देखिए, ये बहुत बढ़िया वाला दूसरा वाला शेप है। ये जो है ये थर्ड मेथड है। ऐसे भी आप momos बना सकते हैं। आप अपनी पसंद के कोई भी शेप में momos बना सकते हैं। ऐसे ही हम सारे momos रेडी कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये रेडी है। अब मैं इसे स्टीम करने के लिए रख दूंगी। तो मैंने ये लिया है स्टीमर, इसमें मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और सारे momos मैं इसमें रख दूंगी और धीमी आंच पर 10 से 12 मिनट के लिए हमें इसे स्टीम करना है अच्छे से। अब बीच में हम momos की चटनी बना लेंगे जो अमेजिंग टेस्ट देती है। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें डाला है ऑयल और टमाटर, लाल मिर्च और लहसुन। ये डालकर हमें इसे अच्छे से सोते कर लेना है लो फ्लेम पर। बहुत ही बढ़िया वाला इसे सोते करेंगे ताकि इसका कच्चापन बिल्कुल ही चला जाए। और इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे और ठंडा हो जाए उसके बाद ही हमें इसे क्रश कर लेना है।
ये ठंडा हो गया है। अब हम इसे मिक्सी जार में ले लेंगे और इसमें हमें थोड़े से मसाले करने हैं। तो मैंने डाला है इसमें सबसे पहले नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच विनेगर और मैंने डाला है इसमें एक चम्मच सोया सॉस। ये चटनी बहुत ही बढ़िया बनती है, ज़रूर से ट्राई करिएगा। इसे हम क्रश कर लेंगे अच्छे से। ये बहुत ही आसान रेसिपी है। देखिए, ये चटनी हमारी बिल्कुल ही रेडी है, इसका कलर देखिए और टेस्ट तो बिल्कुल ही अमेजिंग है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। Amazing chutney with super tasty momos. तो ज़रूर से ट्राई करिएगा और मेरी वीडियो को लाइक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.